गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं RAVI KUMAR, lecturer computer science, GPC Dungarpur. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सी एस तीन सौ सात data warehouse and mining में डेटा की प्री प्रोसेसिंग में second step data integration. First step है डेटा क्लीनिंग, वो हम पढ़ चुके हैं और आज डेटा इंटीग्रेशन पढ़ेंगे। इसके बाद में डेटा ट्रांसफॉर्मेशन और data reduction. Data integration, data integration का मतलब क्या होता है? इंटीग्रेट, इंटीग्रेट करने का मतलब छोटी-छोटी चीज़ों को मिला के एक बड़ी चीज़ बनाते हैं, डिफरेंट सोर्सेज से डेटा को इकट्ठा करते हैं। Merging of data from multiple data stores, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो। डिफरेंट सोर्सेज है हमारे पास, वहाँ से हम डेटा को इकट्ठा करेंगे और उसको एक स्थान पर सेव रखेंगे। डेटा इंटीग्रेशन एक प्रोसेस होती है जिसमें हम डिफरेंट सोर्सेज होते हैं उनसे डेटा को कंबाइन करते हैं और एक सिंगल यूनिफाइड व्यू के अंदर उसको स्टोर करते हैं। लेकिन डिफरेंट सोर्सेज से डेटा इकट्ठे करते टाइम कुछ चैलेंजेस हैं हमारे सामने, क्योंकि अलग-अलग टाइप के सोर्सेज है तो डेटा का टाइप भी अलग-अलग होगा, तो हीट्रोजीनिटी होगी डेटा में, हीट्रोजीनस डेटा होंगे, अलग-अलग टाइप के डेटा होंगे, एक जैसे नहीं होंगे, उनकी स्ट्रक्चर भी अलग-अलग होगी। तो ये हमारे सामने चैलेंजेस है कुछ। फर्स्ट जो है एंटिटी आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम है कि जो एंटिटी है उसको आइडेंटिफाई कैसे किया जाए। डिफरेंट सोर्सेज है वो इंक्लूड करेंगे मल्टीपल डेटाबेसेज, डेटा क्यूब्स और फ्लैट फाइल्स। स्कीमा इंटीग्रेशन और ऑब्जेक्ट मैचिंग बहुत ही डिफ़िकल्ट टास्क होगा वहाँ पर, चूँकि डेटा है वो अलग-अलग टाइप के होंगे। तो कैसे रियल वर्ल्ड के अंदर अलग-अलग जो सोर्सेज है, मल्टीपल सोर्सेज है, उनके डेटा को मैच करके एक इक्विवेलेंट डेटा बनाया जाए, ये हमारे सामने चुनौती रहती है और इसको हम बोलते हैं एंटिटी आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम। ये डेटा इंटीग्रेशन की फर्स्ट प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है।
सेकंड है redundancy and correlation analysis. Redundancy का मतलब होता है कि एक ही डेटा बार बार स्टोर होता है, रिपीटिशन होता है, डुप्लीकेशन होता है उसका, उसको रिडंडेंसी बोलते हैं। कोरिलेशन का मतलब दो डेटा है उनमें आपस में कुछ रिलेशन होता है। रिडंडेंसी को हम जैसे दी गई टेबल में हम देख सकते हैं, इसमें डेटा है वो हाईली कोरिलेटेड होता है। अब यहाँ पर पर्सन का नेम दे रखा है और वहाँ पर दो एट्रीब्यूट्स दे रखे हैं, is mail और is female. तो अब यहाँ पर देखिए, हमें पता है कि कोई भी पर्सन या तो मेल होगा या फीमेल होगा, तो हम यहाँ पर एक तरह से रिडंडेंसी हो रही है डेटा की, हमें दो एट्रीब्यूट्स की ज़रूरत नहीं है। अगर is mail रख लेंगे, उसमें is mail में अगर मेल है तो वन हो जाएगा और फीमेल है तो उसको जीरो कर देंगे, तो फीमेल वाले एट्रीब्यूट की ज़रूरत नहीं है, या फिर फीमेल वाला रख लेंगे अकेला। तो यहाँ पर हम रिडंडेंसी को इस तरह से रिमूव कर सकते हैं। तो कुछ जो रिडंडेंसीज है वो आसानी से डिटेक्ट की जा सकती है और एनालाइज की जा सकती है, उसको हटाई जा सकती है। अब रिडंडेंसी कैसे डिटेक्ट की जाती है, उसके लिए हमारे पास दो मेथड्स है। जो नॉमिनल डेटा होते हैं, कैटेगरिकल या क्वालिटेटिव, वो एक्स स्क्वायर टेस्ट से पता लगाया जाता है, और जो न्यूमेरिक डेटा होता है, क्वांटिटेटिव डेटा होता है, उनका पता लगाया जाता है कोरिलेशन कोफिशिएंट या कोवेरिएंस से। एक्स स्क्वायर टेस्ट या नॉमिनल डेटा कैसे पता लगाते हैं? ये टेस्ट परफॉर्म किया जाता है नॉमिनल डेटा पर। जैसे हमारे पास दो एट्रीब्यूट्स है ए और बी एक डेटा सेट के अंदर। A contingency table is made for representing data tuples. Formula जो यूज होगा वो होगा X square sigma observed values minus expected values का whole square divide by expected values. यहाँ पर हम ऑब्जर्व करेंगे वैल्यूज का एक्चुअल काउंट और expected values are the count obtained from contingency table joint events. X square check table A और बी इंडिपेंडेंट है। अगर this hypothesis can be rejected, we can say that A and B are statistically correlated and one of them can be discarded.
Correlation coefficient for numeric data कैसे काम करता है? ये टेस्ट यूज किया जाता है न्यूमरिक डेटा के लिए। जैसे कि यहाँ पर कोरिलेशन है ए और बी दो एट्रीब्यूट्स में, और उसको कंप्यूट करेंगे पियर्सन्स प्रोडक्ट मोमेंट कोफिशिएंट से। इसको कोरिलेशन कोफिशिएंट भी बोलते हैं। फॉर्मूला रहता है R A B sigma one to N A I minus A bar B I minus B bar sigma N sigma A sigma B. यहाँ पर एन है वो नंबर ऑफ टपल्स है और ए आई और बी आई है वो रेस्पेक्टिव वैल्यूज है ए और बी की टपल आई में। कंक्लूजन ये रहेगा कि हायर कोरिलेशन कोफिशिएंट का मतलब होता है कि स्ट्रोंगली कोरिलेटेड है दोनों एट्रीब्यूट्स। इसका मतलब ए और बी में से ए को डिस्कार्ड किया जा सकता है। अगर कोरिलेशन कांस्टेंट जीरो आता है, इसका मतलब है एट्रीब्यूट्स है वो इंडिपेंडेंट है, और अगर निगेटिव आता है इसका मतलब एक एट्रीब्यूट है डिस्करेज कर रहा है दूसरे को। माइनस में आने का मतलब अगर एक एट्रीब्यूट इंक्रीज होगा तो दूसरा डिक्रीज होगा। तीसरा जो प्रॉब्लम है वो टपल डुप्लीकेशन का। अभी हमने एट्रीब्यूट का देखा एट्रीब्यूट डुप्लीकेशन, तो एट्रीब्यूट डुप्लीकेशन हो सकता है तो टपल्स भी डुप्लीकेट हो सकती है। दो या दो से ज़्यादा जो टप, टपल्स है रो है वो आइडेंटिकल आ सकती है। फिर है data value conflict detection and resolution. अगर सेम रियल वर्ल्ड एंटिटी है, एट्रीब्यूट है डिफरेंट सोर्सेज से, वो डिफरेंट हो सकता है। ये डिफरेंट हो सकता है क्योंकि जो रिप्रेजेंटेशन है, स्केलिंग है या एनकोडिंग है वो डिफरेंट तरीके से हो सकती है। जैसे एग्जांपल के लिए अगर हम एक्सचेंज कर रहे हैं इंफॉर्मेशन दो यूनिवर्सिटीज़ के बीच में, तो हर एक यूनिवर्सिटी है उसका अलग करिकुलम हो सकता है, उसकी ग्रेडिंग स्कीम हो सकती है। अगर हम चेक करते हैं कहीं होटल का किराया तो उसमें अलग अलग सिटीज़ है, अलग अलग कंट्रीज़ है, उनमें करेंसी चेंज हो सकती है, उनकी जो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं वो अलग अलग हो सकती है। तो ये चीज़ें वेरी हो सकती है। तो ये हमने देखी जो मुश्किलें हमारे पास आती है डेटा इंटीग्रेशन में और कैसे उनको हम सॉल्व करते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे डेटा ट्रांसफॉर्मेशन। Thank you.